प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल SUR SARITA को और दबाएं बेल आइकन को संगीत से रिलेटेड तमाम वीडियोस पाने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं पवन शास्त्री और आज हम देखने वाले हैं बड़ी ही खूबसूरत सी ये गज़ल है, aahat si koi aaye तो लगता है कि तुम हो। और इसका जो हम देखने वाले हैं ट्यूटोरियल, तो ओरिजिनल जो इसका स्केल है वहाँ से हम देखेंगे, यफ से हम देखने वाले हैं। तो यहाँ से ये होने वाला है हमारा सा। तो स्वर कौन कौन से लगते हैं उनको हम देख लेते हैं और उनके पहले हम इसको देखते हैं गुनगुना करके थोड़ा सा, है ना। aahat si koi aaye तो लगता है, तो लगता है कि तुम हो, साया कोई लहराए तो लगता है कि तुम हो। ठीक, तो ये हमारा स्थायी है। पहले हम स्थायी को देखेंगे और उसके पहले हम समझते हैं स्वर हमारे कौन से लगे। हमने स्केल यहाँ से लिया, यफ से लिया है, आप स्केल अदर स्केल से भी इसको प्ले कर सकते हैं। तो यहाँ से जब हमने लिया तो इसमें हमारे स्वर लगे सा, फिर कोमल नी एक हमारा लग रहा है, तो सा मंद्र सप्तक में, तो सा रे गा और फिर म पा ध नी। तो हम नी तक जाने वाले हैं अपने सा से लेकर के, है ना। अब इसको हम देखते हैं, सारे स्वर शुद्ध लग रहे हैं, एक कोमल नी हमारा यहाँ पे यूज में आ रहा है, बाकी इधर हमारा शुद्ध नी का ही प्रयोग हो रहा है। चलिए क्या है, आहट सी, है ना, तो पा मा गा गा, आहट सी पा मा गा गा, aahat si koi aaye, कोई आए में गा गा मा गा रे, कोई आए गा गा मा गा रे, कोई आए तो लगता है रे रे ग रे सनी, तो लगता है, तो लगता है रे रे ग रे सनी। और फिर इसको आ, इतना बोलने के बाद इसी को फिर दोबारा प्ले करेंगे केवल म्यूजिक के रूप में।
है ना। और इसको प्ले करने के बाद फिर नेक्स्ट लाइन बोलेंगे। तो लगता रे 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 गा रे, तो लगता रे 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 गा रे, इतना हो गया। है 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 में तीन स्वर, सा रे गा है, सा रे गा है, कि तुम हो, कि तुम हो गा रे सा, कि तुम हो गा रे सा, है ना। सेकेंड लाइन स्थायी की सेम ऐसे चलेगी। साया कोई लहराए तो लगता है कि तुम हो। तो सेकंड लाइन में हमने सीधा सीधा प्ले किया है, नी तक हम नहीं गए हैं। स्थायी की दोनों लाइनें कंप्लीट हुई और अब बारी आती है अंतरे की। तो अंतरा भी जो हमारा चलने वाला है वो गा से चलेगा अंतरा हमारा, और गा से हम लेकर के चलने वाले हैं। इस गजल के पूरे अंतरे की जो लिरिक्स है और उनके जो नोटेशंस हैं, हिंदी नोटेशन, लिखित नोटेशन आपको हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे W W dot Sur Sarita techno dot com पर। आपको करना क्या है, गूगल में जाना है और टाइप कर देना है W W dot Sur Sarita techno dot com. Spelling ऊपर आप देख सकते हैं और इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, तो वहां से भी आप इसको पा सकते हैं। ये पूरी गजल, पूरी गजल की लिरिक्स और इस गजल के एक एक नोटेशन लिखित में हिंदी में आपको मिलने वाले हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन दबाइए ऐसे ही तमाम वीडियोस पाने के लिए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो कमेंट जरूर करें। चलिए देखते हैं क्या है। जब साख कोई हाथ लगाते ही चमन में, है ना। फर्स्ट लाइन क्या है? जब साख गम पापा, जब साख कोई हाथ, तो पामा धा धा, कोई हाथ पामा धा धा लगाते, तो लगाते में धा पा पधनी लगाते, धा पा पधनी लगाते ही चमन में, ही चमन में लगा, ही चमन, तो धा पा धा पा ही चमन, ही चमन में, फिर इसकी नेक्स्ट लाइन क्या है? अच्छा, इसका जो अंतरा है, अंतरे के दो पैटर्न है, पहला अभी प्ले हो रहा है और दूसरा अभी इसके बाद प्ले करके उसको भी देख लेंगे। तो पहला तो ये है। अब इसके बाद जो लाइन चलने वाली है वो सेम स्थायी में जो चली थी वैसे चलेगी। क्या है? शरमाए लचक जाए तो लगता है, तो लगता है कि तुम हो, है ना। तो ये हो गया। अब जो दूसरा अंतरा है, यानी दूसरा जो इसका पैटर्न है अंतरे का, उसको भी एक बार हम देख लेते हैं, ठीक, तब ये जाकर के हमारा पूरा होगा। क्या है? संदल सी महकती हुई पुरकैफ हवा का। तो ये सेकंड पैटर्न है अंतरे का। क्या है? संदल सी, तो संदल सी में गा मा महकती हुई, यानी मामा पा मामा महकती हुई। फिर है पुरकैफ हवा का, पुरकैफ, तो पुर तो हमारा पूरा माँ पे हो जाएगा, पुर कैफ, कैफ में हमारा लगा धा पा मा कैफ, कैफ धा पा मा हवा का, हवा का में गर सा ग, हवा का गर सा ग, है ना। तो अंतरे का ये हमारा सेकंड पैटर्न था। और इसके बाद इसी अंतरे को जैसा हमारा फर्स्ट अंतरा प्ले हुआ था उस तरीके से प्ले करेंगे। क्या है देखिए, संदल सी महकती हुई पुरकैफ हवा का, झोंका कोई टकराए तो लगता है कि तुम हो। और अब बाकी के जो अंतरे हैं सेम ऐसे ही प्ले होने वाले हैं। और ये जो दूसरा पैटर्न था केवल इसी अंतरे में लगने वाला था, बाकी के जो अंतरे हैं जैसा पहला अंतरा प्ले हुआ था वैसा ही प्ले होगा। तो उम्मीद है मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।